देखो रात के बज रहे हैं दो और मुझे जाना कल घूमने, इसलिए वॉच का रिव्यू आज ही बनाना बनता है क्योंकि 16 तारीख को इसका लॉन्च है और तब तक वीडियो देनी जरूरी है और घूमना भी जरूरी है। अब इतनी मेहनत के लिए एक लाइक और पहली बार आया तो सब्सक्राइब तो बनता है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं Crossbeats Orbit Infiniti वॉच का। और यहाँ इन्फिनिटी में वाई क्यों नहीं है, आई क्यों लगा रखा है इन्होंने, बैड इंग्लिश। हेलो नमस्ते, नमस्ते sir, protect your smart watch for free. तो भाई ये कोड स्कैन करो और फ्री स्क्रीन गार्ड पाओ, कर लो स्कैन। और यहाँ पे क्विक स्टार्ट गाइड, ये बेस्ट पार्ट लगा मेरे को। इस वॉच के साथ हमारे को दो स्ट्रैप मिलती है, एक तो कैजुअल सिलिकॉन वाली स्ट्रैप मिल जाएगी और दूसरी हमारे को यहाँ पे लेदर स्ट्रैप भी मिल जाती है। देन ये हमारी मेन डिवाइस, एक मोटी सी यूजर मैनुअल जो हम नहीं पढ़ने वाले क्योंकि मैं बताऊंगा ना वीडियो में, और एक चार्जिंग केबल। अब मैंने आपको दो कलर तो दिखा दिए, पाइन ग्रीन और ग्रेफाइट ब्लैक, और इसके अंदर आपको दो कलर और मिल जाते हैं, कॉपर ब्राउन और आइस ग्रे। तो लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, अगर चेकआउट करना हो वो चेकआउट कर सकते हो आप। एंड इस वॉच में काफी स्पेशल फीचर्स हैं जो आपने वैसे टाइटल में देख लिया होगा, बाकी इन डेप्थ रिव्यू ऑब्वियसली हम करने वाले हैं। सबसे पहले बिल्ड एंड आउटर शुरुआत कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे को मेटल फ्रेम मिल जाता है और पीछे से हमारे को प्लास्टिक बैक में मिलती है। और ये जो सिलिकॉन वाली स्ट्रैप है हमारे को, इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। एंड साथ में जो पाइन ग्रीन की लेदर स्ट्रैप है, इसकी क्वालिटी भी यहाँ पे आपको ठीक ठाक मिल जाती है। यहाँ पे राइट साइड में आपको दो फिजिकल बटन मिल जाते हैं, जिसमें से एक बटन हमारा लॉक अनलॉक के लिए यूज होता है और नीचे वाला हमारा मेन मेन्यू के लिए यूज होता है। तो फाइनली टर्न ऑन करने के बाद कुछ ऐसी Smartwatch आपको मिल जाएगी यहाँ पे। और फोन से कनेक्ट करना बहुत ईजी है, फिट विनर करके ऐप आती है, इसके अंदर आप इजीली अपनी वॉच कनेक्ट कर सकते हो, जैसे सारी स्मार्ट वॉचेज होती है वैसे ही। अब वॉच को ऑन करते सबसे पहले चीज जो नोटिस होती है वो है इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर हमारे को 1.39 इंच की 3D कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, जिसका रेजोल्यूशन 454 बाय 454 है एंड 600 निट्स की ब्राइटनेस है। और जैसे कि एमोलेड डिस्प्ले है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जो आप इसकी डिस्प्ले सेटिंग्स में जाके ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे ऑलवेज ऑन की टाइमिंग भी हम चेंज कर सकते हैं, कितने मिनट की आपको टाइमिंग रखनी है, ऑलवेज रखनी है या पांच मिनट बाद ऑफ होने की या दस मिनट बाद, जैसे भी आपको चाहिए। और यहाँ पे जो आइडल क्लॉक के फेसेस है वो भी यहाँ पे आपको दुनिया भर के मिल जाते हैं। यहाँ पे हमारे को अप्रोक्सीमेटली 15 टू 16 आइडल फेसेस मिल जाते हैं, जो कि काफी सही है इस प्राइस रेंज में। और हाँ, प्राइस रेंज से ज्यादा है, इस वॉच का प्राइस सेवन थाउजेंड रुपीज है, बट सेवन थाउजेंड के हिसाब से जो इस पे फीचर्स हैं काफी इंप्रेसिव फीचर्स हैं। और ये चीज मुझे सही लगी कि स्क्रीन ऑफ टाइमिंग अब हमारे को सिक्सटी सेकंड्स तक अब हमारे को मिल जाती है कि सिक्सटी सेकंड तक आपकी स्क्रीन अपने आप ऑफ नहीं होगी अनटिल अनलेस आप अपना पावर बटन नहीं दबाते लॉक करने के लिए। ये पहले पांच सेकंड, सात सेकंड, आठ सेकंड होता था। मैंने बहुत वीडियोस में बोला कि भाई कम से कम पंद्रह सेकंड करो, ब्रांड ने ज्यादा सीरियसली ले लिया, सीधा सिक्सटी सेकंड, सब अड़ जाओ पीछे। और डिस्प्ले की बात चल रही है तो रिस्ट वेक वाला जो जेस्चर होता है वो आपको मिलता है, जैसे आप अपना हैंड ट्विस्ट करोगे तो इसकी स्क्रीन अपने आप ऑन हो जाती है टाइम वगैरह देखने के लिए। अब इस वॉच के कुछ हाईलाइटिंग फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं जो इसको स्पेशल बनाती है। इसके अंदर हमारे को एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है, जिसके अंदर आप फिफ्टीन हंड्रेड से भी ज्यादा गाने स्टोर कर सकते हो। और गाने स्टोर करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आपको जस्ट इसको पीसी से कनेक्ट करना है। यूएसबी स्टोरेज और चार्जिंग के दो ऑप्शन दिख जाएंगे आपको। यूएसबी स्टोरेज सेलेक्ट करके आप गाने कॉपी कर सकते हो एंड डायरेक्टली इसमें प्ले कर सकते हो। प्ले करके दिखाऊं क्या, मैंने डाले हैं इसमें कुछ गाने। और स्टोर्ड गाने चलाने के लिए आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से लेफ्ट स्वाइप करना है, यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप ऑप्शन खोलते हो, यहाँ पे फोन मोड, लोकल मोड और TWS मोड आता है। लोकल मोड में आप जाओगे और उसके बाद यहाँ से आप गाने प्ले कर सकते हो।
तो यहाँ पे आपको गाने की कोई ऐसी लिस्ट वगैरह तो नहीं मिलेगी, बट यहाँ से शफल मोड वगैरह आप ऑन कर सकते हो और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप गाने चेंज करोगे तो आपके डिफरेंट डिफरेंट सॉन्ग्स चल जाएंगे। तो अगर आप जिम वगैरह जाते हो और फोन कैरी करना नहीं चाहते तो ये चीज आप वहां पे यूज कर सकते हो। अब आप कहोगे खाली वॉच से थोड़ी गाने सुनेंगे, हमें तो अपने TWS पेयर करने हैं, तो इसके अंदर आपको TWS मोड भी मिल जाता है। जस्ट यही म्यूजिक मोड वाले बटन पे आप जाओगे, यहाँ पे TWS मोड आप सेलेक्ट करते हो, ये आपका टर्न ऑन हो जाएगा और उसके बाद आप इसके अंदर TWS सर्च करो और अपने TWS कनेक्ट कर सकते हो और वॉच के थ्रू ही आप TWS से गाने सुनो। फोन कैरी करने का चक्कर ही नहीं है, सिर्फ वॉच में 1500 गाने और फुल अय्याशी भाई साहब। अब आपको 7000 के प्राइस पॉइंट पे वॉच मिल रही है, तो ब्लूटूथ कॉलिंग डेफिनेटली आपको इसके अंदर मिल जाएगी।
और ये जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो इस वॉच के माइक से रिकॉर्ड हो रही है, तो कॉलिंग के टाइम पे कुछ ऐसी आवाज़ आपकी जाएगी सामने वाले इंसान को, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो, लगा सकते हो।
और जैसे कि इनबिल्ट स्टोरेज है तो वॉइस रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मेन्यू में स्वाइप करना है और नीचे आपको यहाँ पे रिकॉर्डर का ऑप्शन मिल जाता है, इसको आप टैप करोगे और यहाँ पे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और अभी जो मैं बोल रहा हूँ वो इसके अंदर रिकॉर्ड हो रहा है और ये स्टॉप करने के बाद ये हमारी रिकॉर्डिंग यहाँ पे सेव हो जाएगी। काफी ठीक ठाक इसने रिकॉर्ड कर दिया, तो अगर आपको किसी को स्पाई वगैरह करना हो ना तो वहां पे काम आ जाएगी, या फिर कुछ रियल लाइफ में आपको कुछ रिकॉर्ड करना हो, कोई मीटिंग वगैरह लगता है कि आप मतलब आपके लिए बाद में कुछ काम आएगी तो उसके लिए भी काम आ सकता है। और इस वॉच के अंदर हमारे को 100 प्लस वॉच फेसेस इनबिल्ट मिलेंगे। ऐप के थ्रू तो जो आप ऐड कर सकते हो वो अलग चीज है, बाकी इनबिल्ट जो पहले से प्री इंस्टॉल्ड है यहाँ पे दुनिया भर के ऑप्शंस है जो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। एंड फेसेस भाई बहुत सही लगता है क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले है ना, तो काफी कलर्स ना वाइब्रेंट दिखाई देते हैं। और इसके अंदर हमारे को 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, कुछ तो यहाँ पे शुरू में हाईलाइटेड है जो मेनली आप देख सकते हो, और उसके बाद नीचे यहाँ पे हमारी सारी की सारी कैटेगरीज बनी है, जैसे कि fitness, casual, balls and water and chess वगैरह, और उसके अंदर आपको आइटम्स लिखी है और वो सारी आइटम आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये भी काफी इंप्रेसिव चीज है इस प्राइस पॉइंट पे। और ये हमारी IP67 रेटेड है, तो पानी वानी थोड़ा बहुत तो क्या ज्यादा भी लग जाए कोई दिक्कत नहीं है, खराब होने की ऐसी कोई टेंशन नहीं है। Talking about the battery backup, इसके अंदर आपको अप्रॉक्सीमेटली 15 डेज का बैटरी बैकअप मिल जाएगा ब्लूटूथ कॉलिंग ऑफ मोड पे। अगर आप ऑन कर देते हो तो आपका बैटरी बैकअप अप्रॉक्सीमेटली 5 डेज तक का हो जाएगा। Then talking about the sensors, तो इसके अंदर आपको HR, accelerometer, SpO2, BP and multi motion activity सारे सेंसर्स आपको मिल जाते हैं। ऑब्वियसली 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड है तो सेंसर ऑब्वियसली उसके अकॉर्डिंग होने ही थे। बाकी बात आती है हेल्थ ट्रैकिंग की, तो भाई सेंसर्स बिल्कुल एक्यूरेट है। अगर हाथ पे वॉच होती है सिर्फ तभी ट्रैक करता है, फिर चाहे नॉन लिविंग थिंग के ऊपर रख के देख लो तो भी कोई ट्रैकिंग नहीं होती, और हाथ पे ढंग से नहीं बांधी भी तब भी ट्रैकिंग नहीं होगी। एंड मोशन एक्टिविटी के लिए मैंने पीडोमीटर ट्राई करके देखा था, स्टेप्स वगैरह काफी एक्यूरेटली इसने रिकॉर्ड कर दिए थे। अब बात कर लेते हैं ऐप यूआई के बारे में। मेनली आपको मेन स्क्रीन ऐसे मिल जाएगी, देन लेफ्ट स्वाइप करते हैं तो म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाएगा, और यहाँ पे हमारे को वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे हम इसको टैप करते हैं यहाँ पे हमारा वॉइस असिस्टेंट ऑन हो जाता है फोन के अंदर। उसके बाद लेफ्ट स्वाइप करते हैं, यहाँ पे हमारे को वेदर दिख जाएगा, ये फोन से कनेक्ट होने के बाद ही शो करता है। यहाँ पे फिर आपको SpO2 मिल जाएगा, उसके बाद हार्ट रेट मॉनिटर मिल जाएगा, देन यहाँ पे पीडोमीटर मिल जाता है, फिर यहाँ पे मेन स्क्रीन आ जाएगी। और अगर लेफ्ट स्वाइप करते हैं तो वही ऑप्शन यहाँ पे रिपीट हो जाते हैं। स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पे QR code for the application, watch की इन्फॉर्मेशन, ब्लूटूथ, यहाँ पे बैटरी, एंड यहाँ पे सेटिंग्स में जाएंगे तो डिस्प्ले, टाइम, यहाँ पे वाइब्रेशन स्ट्रेंथ आप चेंज कर सकते हो, ये ऑप्शन अच्छा है।
यहाँ पे आपको जैसी टाइप की वाइब्रेशन की स्ट्रेंथ चाहिए तो आप कम ज्यादा कर सकते हो फॉर कॉलिंग एंड नोटिफिकेशन। और उसके बाद यहाँ पे आपको ब्राइटनेस मिल जाएगी। ब्राइटनेस के आपको यहाँ पे फाइव ऑप्शंस मिल जाएंगे, अपने अकॉर्डिंग आप सेटअप कर सकते हो। और ब्राइटनेस काफी सही है इस वॉच की। और व्यू मोड आता है, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं आपके मेन्यू को सेट करने के लिए, list one, list two and cellular. मेरे को लिस्ट वन सबसे ज्यादा बेटर लगा, जो हमारा ये वाला ऑप्शन है। लिस्ट टू हमारा कुछ ऐसा है, ये भी मेरे को थोड़ा ठीक ठाक सा लगता है। उसके बाद हमारा जो थर्ड है वो सेलुलर है। सेलुलर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है क्योंकि नाम नहीं आते, आपको आइकन के थ्रू पहचानना होता है। उसके बाद आपको लैंग्वेज ऑप्शन मिल जाएंगे, डू नॉट डिस्टर्ब मोड मिल जाएगा, पावर सेवर मोड आपको मिल जाता है। अगर बैटरी बैकअप को थोड़ा नजर में रखना है तो आप ऑन कर सकते हो। इसके थ्रू ब्राइटनेस भी कम हो जाएगी और काफी सारे फीचर्स बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको ज्यादा बैटरी बैकअप मिलेगा। और ये हमारा यूएसबी मोड हो गया, about, shutdown, reboot and reset. Then फिर स्वाइप अप करते हैं, यहाँ पे हमारे को स्टेप्स मिल जाएंगे, sleep, heart rate, blood oxygen, blood pressure monitor, music, sports, sports history, breathing exercise का आपको मिल जाएगा, वेदर आपको मिल जाता है, कॉलिंग फीचर आपको मिलता है। तो यहाँ पे नंबर वंबर डायल करना हो, कॉन्टैक्ट्स और ये रिसेंट्स वगैरह सब दिखा देगा। मैं नहीं दिखाऊंगा, एक वॉच में मेरा नंबर लीक हो गया था, वो बहुत कम लोगों को पता है। <laughs> उसके बाद यहाँ पे मैसेजेस का ऑप्शन मिल जाता है। ये हमारी नोटिफिकेशन है, जब फोन से कनेक्ट कर लेते हैं तो सारी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। एंड फ्लैश लाइट का ऑप्शन, यहाँ हमारी स्क्रीन पूरी व्हाइट हो जाती है तो फ्लैश लाइट की तरह काम करती है अंधेरे में। कैलकुलेटर आपको उसके अंदर मिल जाता है, अलार्म क्लॉक मिल जाएगी, यहाँ पे स्टॉप वॉच का ऑप्शन मिल जाता है, टाइमर मिल जाता है, रिकॉर्डर मैंने आपको बताया, कैमरा वही जो वॉच के थ्रू आप फोटो खींच सकते हो, काफी सारी वॉचेस में आपने देख रखा है। सेटिंग्स वही है जो मैंने आपको शुरू में दिखाई थी। तो भाई वॉच का यूआई वैसा ही है जैसा यूजुअली सारी वॉचेस का होता है। एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपको दिखाई, जैसे कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाता है और पावर सेवर मोड वगैरह। एंड वॉच का जो यूआई है वो बिल्कुल ऐसा भी एक्सट्रीम स्मूथ नहीं है और बिल्कुल भी ऐसा जिटरी नहीं है, आपको यूज करने में बेसिकली कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस प्राइस रेंज तक की जितनी वॉचेस मैंने रिव्यू करी है उन सब के अंदर आपको ऐसा ही यूआई मिलता है। बात करते हैं ऐप के यूआई के बारे में, तो पहले नंबर पे आपको सारा डेटा दिखा देगा जो भी आपके वॉच से सिंक हो रखा होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक्सरसाइज के ऑप्शंस मिल जाते हैं जो आपकी वॉच के थ्रू सिंक हो जाएंगे। देन डिवाइस आ जाता है, मेनली फीचर्स की शुरुआत यहीं से होती है। यहाँ पे टाइमिंग दिखा देगा, ऑटो डिटेक्ट दिखा देगा, ऑटो डिटेक्ट कर देगा हार्ट रेट मॉनिटरिंग जो है आपकी। और यहाँ पे वॉच मार्केट आ जाती है। वॉच मार्केट के अंदर आपको दुनिया भर के वॉच फेसेस यहाँ पे मिल जाते हैं जो आप डाउनलोड कर सकते हो अपार्ट फ्रॉम देम जो वॉच के अंदर ऑलरेडी स्टोर्ड है। और यहाँ पे कौन सी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको चाहिए वो आप यहाँ से टर्न ऑन कर सकते हो। और ये कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जो फोन में इंस्टॉल्ड भी नहीं है तब भी दिखाता है। यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो, स्क्रीन सेवर टाइमिंग, यहाँ पे sedentary reminder, drink water reminder, मेरा पर्सनल फेवरेट है ये, मैं भूल जाता हूँ पानी पीना। यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिल जाता है, टेम्परेचर के यूनिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, और वही पिक्चर्स वाला ऑप्शन जो मैंने आपको कैमरा में बताया था, फाइंड द ब्रेसलेट वाला ऑप्शन मिलता है। और इस ऑप्शन से मैं आज तक डिसअपॉइंटेड हूँ। आपकी वॉच के अंदर स्पीकर है तो फाइंड द ब्रेसलेट से कोई आवाज क्यों नहीं बज रही है, कैसे मिलेगा? तुम्हारे हाथ में वाइब्रेशन हो रही है, वाइब्रेशन से कैसे मिलेगा? ये अपडेट हो सके तो दे दो भाई वॉच में, अगर घर में कहीं रखी हो तो बंदा उसको दबा के ढूंढ पाए, वाइब्रेशन से नहीं पता लगेगा ना। बाकी फर्मवेयर अपग्रेड और रीसेट वही बेसिक ऑप्शन आपको नीचे मिल जाते हैं। तो भाई ये था इसका पूरा रिव्यू क्रॉसबीट्स की ऑर्बिट इन्फिनिटी वॉच का। हमारी सेवन थाउजेंड रुपीज की वॉच है और सेवन थाउजेंड रुपीज में काफी इंटरेस्टिंग फीचर लेके आती है, जैसे आप गाने स्टोर कर सकते हो, TWS मोड आपको इसके अंदर मिल जाता है एंड वॉइस रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है, इवन कैलकुलेटर का ऑप्शन इन्होंने अपने मेन्यू में दिया है। ऐसे काफी इंटरेस्टिंग फीचर है जो इस वॉच को दूसरी वॉचेस से स्टैंड आउट कराते हैं। अब सात हजार रुपए के तो ब्लूटूथ कॉलिंग भी आपको मिल जाएगी, एमोलेड डिस्प्ले आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, one one ten plus sports mode and hundred plus built in watch faces, जो सबसे अच्छा ऑप्शन लगा मेरे को इसका। वॉच फेस डेली चेंज करते रहो, लगता है कि वॉच चेंज कर लिया हाथ में पहन के। तो सेवन थाउजेंड में काफी इंटरेस्टिंग वॉच मेरे को लगी। अगर आपको परचेज करनी है, इसके बारे में कुछ भी चेकआउट करना है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। एंड बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था। पसंद आई वीडियो तो लाइक मारो, अगर ज्यादा पसंद आई तो शेयर कर दो दोस्तों के साथ। मैं ज्यादा पसंद आया तो सब्सक्राइब करो चैनल, तभी तो ऐसे बातचीत बनी रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।